Hello friends, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे बची हुई सब्जियों के साथ बहुत ही टेस्टी रेसिपी, जिसे आप पूड़ी, पराठा, रोटी, चावल, पाव किसी के भी साथ खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगती है और बनाने में बहुत ही आसान है।
तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और बेल आइकन पर भी प्रेस ज़रूर कर लेना, जिससे मेरी आने वाली हर नई रेसिपी का आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने एक कढ़ाई ली है, इसमें हम मस्टर्ड ऑयल डालेंगे। आप अपनी पसंद के ऑयल में भी इसे बना सकते हैं। तो जब भी हम सरसों के तेल में कोई भी सब्जी बनाएँगे तो इसे अच्छे से गर्म कर लेना है, जिससे इसका कच्चापन निकल जाए। तो अब मैंने यहाँ पर दो तेज पत्ते डाल दिए हैं और अदरक लहसुन को कूटकर अच्छे से इसका दरदरा पेस्ट बनाया है, इसे डाल दिया है। हल्का सा इसे फ्राई किया है और अब हमने दो से तीन मीडियम साइज के प्याज को बारीक काट लिया था, इसे डाल देंगे। प्याज मैंने यहाँ पर ज़्यादा यूज किया है क्योंकि इसमें प्याज का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो इसके बिना भी बना सकते हैं। तो प्याज को हल्का सुनहरा होने तक हम फ्राई कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि प्याज हमारा फ्राई हो गया है। तो मैंने यहाँ पर कुछ सब्जियों को बारीक काट लिया था, जिसमें से मैंने गाजर, बीन्स, शिमला मिर्च इन्हें बारीक कट कर लिया है और दो से तीन हरी मिर्च हैं, इन्हें भी मैंने बारीक काट लिया है। अब हम इन सब्जियों को इसमें डालेंगे। आपके पास जो भी बची हुई सब्जियां हों आप वो इसमें डाल सकते हैं। अब हम इन्हें दो से तीन मिनट तक फ्राई कर लेंगे, जिससे ये हल्की सी सॉफ्ट हो जाएंगी। अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक से डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर लिया है, इसे डाल देंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और एक चम्मच कश्मीरी रेड चिली पाउडर डाल देंगे। इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसालों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब हम इसे दो मिनट के लिए ढककर पकाएंगे। दो मिनट हो गए हैं। तो अब हम इसमें ये हमने जो टमाटर का पेस्ट बनाया है इसे डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पर दो टमाटर का पेस्ट बनाकर रखा है। तो मैंने यहाँ पर दो बड़े साइज के टमाटर का पेस्ट बना लिया था और एक टमाटर को इसमें काट कर डालेंगे। तो अब हमने इसमें टमाटर डाले हैं तो इसी के साथ नमक डाल देंगे और अब हम इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसी के साथ हम ये कटा हुआ टमाटर डाल देंगे। अब इसे मिक्स कर लेंगे। एक मिनट के लिए इसे ढककर छोड़ देंगे। ढक्कन हटाकर इसे हम चलाएंगे और देखेंगे कि हमारी सब्जियां काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी हैं। अब हम इन सब्जियों को हल्का हल्का सा मैश कर देंगे।
अब मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाला है और इसी के साथ अब हम इसमें मटर डालेंगे। तो मटर मैंने बॉईल की हुई है। अगर आप मटर बॉईल करके नहीं डाल रहे हैं तो इसे सब्जियों के साथ ही डालें, जिससे ये अच्छे से कुक हो जाएगी। तो अब हम इसमें लास्ट में थोड़ा सा पनीर डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर पनीर को ग्रेट करके लिया है और इसे डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर पनीर डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसे एक मिनट के लिए ढक देंगे। तो अब मैं यहाँ पर एक चम्मच मलाई डाल दूँगी। ये दूध की मलाई है। तो फ्रिज में रखे हुए दूध की मलाई आप आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप इसमें क्रीम भी डाल सकते हैं। अब मैं यहाँ पर थोड़ा सा गरम मसाला डाल दूँगी। इसे मिक्स कर देंगे और अब हम इसमें हरा धनिया बारीक कटा हुआ डाल देंगे। इसे मिक्स कर लेंगे और अब हम इसे ढककर 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे और फ्लेम इसकी बंद कर देंगे। तो देखिए, अब सब्जी हमारी सर्व करने के लिए तैयार है। तो मैंने इसमें एक चम्मच देसी घी डाल दिया है। देसी घी से इसका टेस्ट बहुत बढ़ जाता है, तो आप इसे ज़रूर डालें। और अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। फैमिली और फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर करें। तो चलिए मिलते हैं फिर किसी नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए राधे राधे।